जो नेगिटिविटी जनरेटरी है और अराउंड उसको कैसे अवोइड किया जाए माइंड को किस तरीके से प्रिपेर किया जाए कि वो पॉजिटिव डारेक्शन ले बजाए नेगिटिव के कि हमारे आसफस में नेगिटिविटी बहुत जाएदा है पॉजिटिविटी काम है विच इस अफैक्ट जहां भी हम देखते हैं न्यूस पेपर में यहां पे वहां पर जो बाते है यह वो हर तरफ नेगिटिविटी ही नेगिटिविटी है तो अब ऐसे में क्या करें नंबर तो भी थोड़ी बहुत होती होगी, बतलब खचर अच्छर ये हो, हाँ, चलता है, वो भी अच्छा लगता है, मतलब प्यार से बोलता हूँ, वो आपको और आगे भढ़ने के लिए, वो करता है, एंक्रेज करता है, कि खचर नहीं बनना है, तो कहने का मतलब है, इसको बैलन्स कैसे करोगे, इस वेरी सिंपल, अभी हमारे अंदर नेगेटिव इंफोमेशन बहुत जादा है, तो अगर नेगेटिव इंफोमेशन जादा होगी, तो नेगेटिव एक्शन जादा होगे, अगर पॉजिटिव एनरजी जादा होगी, तो पॉजिटिव एक्शन होगे, तो जितना हो सके, अपने माइन में बैलन्स को क्रियेट करने एकोशिश करो, यूगि नेगेटिविटी को आप लोग पूरी तरसे तो होगी, तो जितना आप इसको बैलन्स करोगे, उतना अच्छा है, बट धीरे दीरे आपको क्या करना है, कि नेगेटिव पॉजिटिव दोनों से बाहर निकल करके, रियालिटी को आज़ेटिव देखते चले जाना है, वो पर्मेनिट सोलूशन है, नहीं तो हम क्या करेंगे नेगेटिव एनरजी आती हैं हमारे अंदर, तो हमको बड़ा बुरा लग रहा होता है, फिर हम पॉजिटिव एनरजी इसको अपने अंदर खुसा देते हैं, बड़ा अच्छा लग रहा होता है, लेकिन हो कुछ देर के लिए रहता है, होता है ना, ये क्वेशन बड़ा अच्छा है, that is better than कि सिर्फ negative जाए, क्योंकि वो तो हमको बिल्कुली नीचे गिरा देगा, वो तो हमको depressed कर देगा, कि क्या life है, जिंदगी में कुछ पढ़ा ही नहीं है, सब बेकार है, सब तरफ से pressure, सब तरफ से ये, सब तरफ से वो, तो आदमी फस्ता ही चला जाता है, positive से at least एक उमीद आती हमारे अंतर से, कि हमको बहार निकलना है, उस energy को आप use करो आगे भढ़ने के लिए, लेकिन ये याद रखना कि ये भी permanent solution नहीं है, क्योंकि हमारे आसपास में negativity कभी भी खत्म नहीं होने वाली है, आप चाहिए कहीं भी चले जाओ, किसी भी level पर चले रहेंगी, तो down the line आपको क्या करना है, negative, positive दोनों से उपर उठ जाना है, फिर आपको ना negative से फर्क पड़े, ना positive से फर्क पड़े, आपको ये समझ आए कि दोनों ही information है, this is just a piece of information, we are putting a label on it, कि it is negative, it is positive, उस information को हमको कैसे use करना है, वो हमारे हाथ में है, इसको मैं एक example दे इडिटेटिव एग्जाम क्रैक कर रहे हूं, उसकी त्यारी कर रहे हूं, तो negativity आप किसको कह रहे हो कि कोई आया और आकर कि आपको उसने बोला कि तिरे बसका नहीं है, नहीं कर पाएगा, क्यों कर रहा है, ठीक है, तो आप इसको क्या कहोगे, ये negative है, कोई आकर कह आपको तो आपको यह पॉजिटिव है जरूरी नहीं है दोनों ही एक piece of information है अगर हमारे अंदर intelligence है उस information को use करने की तो हो सकता है जो negative बोल रहा है हमको कि तू नहीं कर सकती वो हमारे काम आजाए बजाए कि हम लगे रहें 10 साल तक 20 साल तक अगर कोई आपको नेगेटिव भी बोल रहा है तो हो सकता है वो जो बोल रहा है उसकी पीछे सचाई है तो आपको दोनों तरफ से वो भी information useful हो गई या नहीं होई क्या पता आप भी बिल्कुल वो ही कर रहे हो जो उस बिचारे ने किया तो आप भी बिचारे बनने वाले हो clear हो रहा है ना बट अगर उससे आपने ये information ले ली किसी तरह से निकाल ली हो सकता है वो दे ना रहा हो information कहीं बार हाँ तो वो कुरेट कुरेट के निकालनी होती है information उसको आप नेगेटिव समझ रहे हो उसके साथ भी time spent करो समझो उस बिचारे ने क्या किया अराम से बैठ करके समझो उससे अराम से पूछो उससे बोलो कि मुझे कुछ सीखना है आपसे मुझे समझना है कि मैं करू या ना करू वो बारबार बोल रहा होगा मत करो इस मत करो को आप रटा सकते हो आप उससे पूछे हो कि मैं क्यों मत करो आप उससे बोलना पड़े गा या कोई आघर आपको कहहरा है कि करो तो उससे पूछो का क्यों करो इसमें इसा क्या होगा क्या होता है कैसे होता है तो फिर interesting एक conversation शुरू हो जाईग तो आपको दोनों तरफ से help मिलेगी जब reality को जानना है हाँ reality को समझना है उसके according act करना है अगर simply मैं बोलू आप यह जो भी पूछ रहे हो कि भई negative information बहुत जादा है तो हम positive कैसे रहे आपका motive क्या है? लाइफ में positive रहने का या जो भी आप कर रहे हो वो better है या चाहे आप positive रहो, negative रहो लेकिन वो entrance रणाफट से crack हो जाए ताकि आप एक step और आगे बढ़ो ताकि आपको success मिले तो success कैसे मिलती है पहले इससे समझ लो अच्छे तरीके से positivity से success नहीं मिलती है इस illusion से भार आजाओ negativity से भी नहीं मिलती है कि यह नहीं कि इसका मतलब हम कहीं कि हमको negative हो जाना है तो हमको success मिल जाएगी ना negative से ना positive से ना hard work से इसको अच्छे से समझ लेना जो चीज मैं बोल रहा हो दुनिया में बहुत लोग हैं बहुत hard work कर रहे हैं जितना आप करने वाले हो जिस भी competitive exam में आप से ज़्यादा करने वाले बहुत बैठे हैं तो success कैसे मलती है किसी भी field में अगर आपको generally success चाहिए तो you need to understand the strategy of successful people जिस भी field में आप जा रहे हो अगर आप ये समझ जाओ कि उसमें successful होने की best possible strategy क्या है और strategy को अगर आप समझ लो और उसके साब से act कर लो तो हर काम असान है और अगर हमको ये ना समझ आए और हम कितना भी hard work करते चले जाए सब कुछ मुश्किल है hard work pays you only if you are working in the right direction now what is right direction it has got nothing to do with negativity or positivity यूदिकि आप कितना भी positive हो जाओ that does not mean कि आप right direction में हो आप यहां से निकल गए हो आप कह रहे हो कि मैं वहां जा रही हूँ मैं बहुत positive हूँ अभी आप North Delhi में बैठे हो आप कह रहे हो मैं South Delhi में इस जगे पहुच जाओंगी बहुच जाओंगी बहुत positive हूँ कोई बीच में आगर कि आपको negative कर रहे हैं अभी कहा जा रही है क्या कर रहे है आप कहरो नहीं नहीं मेरे को negative मत करो आज परसम पूरी दुनिया आप से कहा रहे हो या क्या कर क्या रहे हो तो आप कहरे हो नहीं मुझे negative मत करो I am very positive है मैं पहुच जाओंगी, पहुच जाओंगी, पहुच जाओंगी but you don't know आप जा कहा रहे है वो जगह यहां पर है आप उस direction में जा रहे हो तो what you need is a real map based upon real locations, real understanding यानि कि reality को आपको समझना होगा अगर अपने mobile में आपने on किया Google Maps and now you say कि हाँ मैं वहाँ जा रहे हूं इतनी देर में पहुच जाओंगी that makes sense बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है वो क्या कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं, कहां जा रहे हैं चो कर रहे हैं, क्या वो सही भी है या नहीं है if you have 100% conviction कि जो मैं कर रहे हूं वो सही है तो वहाँ पर ना negativity हमको influence कर सकते हैं ना positivity बट हम इस पर कभी काम नहीं करते हैं just to crack the strategies लोग crack ही नहीं कर पाए हैं लाइफ में कि कैसे आगे भढ़ते हैं कैसे successful होते हैं, अगर ये crack कर ले कुछ लोग कर लेते हैं crack वो करने हैं तो वो किसी एक field में नहीं कहीं पर भी successful हो सकता है